सुप्रीम कोट ने एक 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 एहासिक निरने दिया है और भारतिय जनता पार्टी की ब्लैक मनी कनवर्शन स्कीम यानि इलेक्टोरल बॉंड स्कीम को खारिज कर दिया कॉंग्रेस पार्टी पहले दिन से ये मांग करते आ रही है देश के अनेको नागरिक और संग्थन ये मांग करते आ रही है कि इलेक्टोरल बॉंड स्कीम काले धन को सफेद करने का गोरक धन्दा है वोट के बदले में नोट के बदले में वोट का एक गोरक धन्दा है और उस क्या ये सच नहीं कि करीब 80% पैसा भाजप्पा को इलेक्टोरल बॉंड्स नियुक्त कोई मेज के नीचे या पड़दे के पीछे ऐसी दील पीची उन सारे कॉर्परेट से कि आप हमें चंदा दो और चंदे के बदले में हुगा ही आप इलेक्टोरल बॉंड्स के माद्यम से वो पैसा किन कॉर्परेट्स ने बीजेपी को दिया उन कॉर्परेट्स को क्या पाइदा पहुंचा सत्तादारी दल बाजप्पा ने कौन से कौन से सरकारी एसेट उन कॉर्परेट्स को उसके एवज में दिये क्विट्प्रो को, यानि तुम मेरी कमर कुझ लाओ, मैं तुमारी कमर कुझ लाओ, वो क्या है सर्थ लोगों को और देश को क्या-क्या नुक्सान हुआ इन सारे बातों का जवाब देश के माननिय प्रधान मंतरी, विद मंतरी और जेपी नड़ा साहब को देना चाहिए